नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपके साथ इंडिया के First Lok Sabha election की स्टोरी शेयर करने जा रही हूँ। 1951 में जब इलेक्शन प्रोसेस स्टार्ट हुआ तो इंडियंस के लिए ये बहुत ही शॉकिंग था। यहाँ के लोगों को, यहाँ के लोगों के लिए सरकार खुद चुनना, खुद बनाना एक बहुत ही अजीब सा, अलग सा एक्सपीरियंस था यहाँ के लोगों के लिए। इन्हें इंडियंस को लगता था कि सरकार तो कहीं और से आती है, कहीं बाहर से आती है, लोग नहीं बनाते सरकार को। तो सरकार को खुद चुनना, उन्हें वोट देकर बनाना यहाँ के लोगों के लिए एक बहुत ही अलग सी चीज़ थी। अब इलेक्शन कमीशन और पॉलिटिकल पार्टीज़ ने door to door campaign start किया, लोगों को कन्विंस किया कि वो घरों से निकलें, वोट डालें। इसके लिए इलेक्शन कमीशन ने डॉक्यूमेंट्रीज भी चलवाई अलग अलग सिनेमा हॉल्स में अलग अलग जगहों पे, सो that कि लोगों को एडल्ट फ्रेंचाइजी के बारे में अवेयर किया जाए। That is कि उस टाइम पे 21 साल से ऊपर के सभी लोगों को वोट देने का अधिकार था। तो इन चीज़ों की अवेयरनेस के लिए सिनेमा हॉल्स का यूज़ किया गया। अब सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये थी कि 1951-52 में 85% पॉपुलेशन इलिटरेट थी। तो भाई अब ये सोचा कि ना तो ये लोग लिख सकते हैं कि अपना वोट लिख के डाल दें, ना ये कुछ पढ़ सकते हैं, तो क्या कैसे सॉल्यूशन निकाला जाए कि ये वोट डाल सकें। तो सुकुमार सेन उस टाइम के इलेक्शन कमिश्नर थे, जो कि इंडिया के फर्स्ट इलेक्शन कमिश्नर रहे हैं। उन्होंने कहा कि हम पॉलिटिकल पार्टीज़ की पिक्चर्स को, यानी कि उनके सिंबल्स को प्रिंट करवाएंगे और उस पे लोग फिर अपना बैलेट डाल देंगे। अगली समस्या ये आई कि इलेक्ट्रोल प्रिपेयर कैसे किया जाए। अब इलेक्ट्रोल प्रिपेयर करना, डेटा कलेक्ट करना, ये भी एक बहुत ही हेक्टिक काम था, जिसके लिए उस टाइम 1600-500 क्लर्क्स को छः महीने के लिए रिक्रूट किया गया। और इंटरेस्टिंग बात ये है कि जब इलेक्शन कमीशन के रिप्रेजेंटेटिव्स गांव-गांव में, शहर-शहर में जाते थे डेटा कलेक्ट करने के लिए, लोगों से उनका नाम, पता, उम्र आदि पूछते थे, तो ज़्यादातर औरतें उन्हें ये इन्फॉर्मेशन देने से मना कर देती थी। वो अपने आप को किसी की वाइफ, किसी की बेटी, माँ, बहन या विडो बताती थी, बट अपना नाम बताने से मना कर देती थी। उनको ऐसा लगता था कि हम किसी स्ट्रेंजर को अपना नाम क्यों बताएं, अपनी इन्फॉर्मेशन क्यों दें। फाइनली जब ऐसे कुछ आ, मतलब इंडिपेंडेंट टाइप का इंफॉर्मेशन या डेटा इलेक्शन कमीशन के पास पहुंचा, जिसमें लोगों, मतलब स्पेशली औरतों ने अपने नाम ही नहीं बताए थे, ठीक है, तो इस तरह का डेटा जब इलेक्शन कमीशन के पास पहुंचा तो उन्होंने 28 लाख लोगों के नाम लिस्ट से हटा दिए थे जिन्होंने अपने खुद के नाम नहीं बताए थे।
तो 28 लाख लोगों के नाम हटाने के बाद फाइनली एक इलेक्टोरल लिस्ट तैयार हुई। अब पॉलिटिकल पार्टीज़ के लिए एक अलग ही चैलेंज था कि भाई इलेक्शन कैंपेन कैसे किया जाए, क्योंकि इससे पहले ब्रिटिश रूल में इस तरह से कभी इलेक्शन नहीं हुआ था। उनको था कि हम लोगों से कैसे आ, कैसे उन्हें अपनी तरफ अट्रैक्ट करें या कैसे वोट लें। तो अलग अलग लीडर्स ने अलग अलग तरीके निकाले। किसी ने पब्लिक रैली की, किसी ने डोर टू डोर कैंपेन किया, किसी ने नुक्कड़ नाटक किए, और तो और आवारा पशुओं की कमर पर पेंट पेंट करवा दिया गया पार्टी के नाम से, और इस तरह से पब्लिसिटी करी। तो लोगों में बहुत क्यूरियोसिटी थी कि पहला पहला इलेक्शन है, ये सब इलेक्शन प्रोसेस को देखने देख रहे थे लोग, इसको फील कर रहे थे कि इंडिया इंडिपेंडेंट हुआ है, अपने लोग हैं, अपनी सरकार है। लेकिन अंदर ही अंदर एक उनके डर भी था कि क्योंकि उन्होंने आज तक इस चीज़ को एक्सपीरियंस नहीं किया था। उनके लिए सरकार हमेशा आ, मतलब एक डराने वाली चीज़ रही थी कि सरकार लोगों पर अत्याचार करती है इस टाइप से। बट फिर भी लोगों ने बहुत सपोर्ट करा और जिस हिसाब से उस टाइम इलिटरेसी थी, लोग अवेयर नहीं थे, बट लोगों ने बहुत अच्छे से पार्टिसिपेट किया। फाइनली इलेक्शन स्टार्ट हुए। 1951 के इलेक्शन 68 फेसेस में कंडक्ट कराए गए, जो कि चार महीने में पूरे हुए। सबसे पहला वोट चीनी तहसील में रहने वाले एक बुद्धिस्ट नागरिक ने डाला था, जो कि ये चीनी तहसील अब किन्नौर डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है। तो क्योंकि अब इस चीज़ को ध्यान में रखा गया था कि विंटर स्नोफॉल स्टार्ट होने वाला है और इसके चलते हुए हिल स्टेशन स्पेशली यहाँ इन एरियाज़ में इलेक्शन को अक्टूबर में ही करवा लिया गया था। तो फर्स्ट जो तो पूरे देश में वैसे जनवरी और फरवरी में हुआ था, बाकी हिल स्टेशंस वगैरह पे मोस्टली अक्टूबर में, ये अक्टूबर नवंबर से पहले पहले ख़त्म कर दिया था। अब First Lok Sabha election जो हुआ हमारा, उसमें पर वोटर पर साठ पैसे खर्च आया था, जो कि आज हम कंपेयर करें तो सेवेंटी टू रुपीज़ पर वोटर है। यानी कि जैसे प्रिंटिंग का खर्चा और इसमें उस टाइम वोटिंग जो लिस्ट बन रही थी, इलेक्टोरल का खर्चा और ये सारी चीज़ें मिला के तो साठ पैसे खर्चा आया था। और बीस लाख बैलेट बॉक्सेस भी तैयार करे गए थे। और द इम्पॉर्टेंट थिंग इज़ कि इन बैलेट बॉक्सेस को बुलेट प्रूफ बनवाया गया था। इस चीज़ को ध्यान में रखा गया था कि कि Indians are going to celebrate the first democratic festival, तो वो बहुत सेफ रहे, सिक्योर रहे। तो इन बुलेट प्रूफ बैलेट बॉक्सेस को बनाने में 8200 टन्स स्टील का यूज़ हुआ था।
ठीक है, तो फाइनली ये सब हुआ। अब नेक्स्ट प्रॉब्लम थी कि भाई रिपीट वोटर्स को अवॉइड कैसे करेंगे। तो इंडियन साइंटिस्ट ने एक ऐसी इंक बनाई थी जो मिट नहीं सकती थी, जो मतलब हफ्ता दस दिन लगाती है मिटने में। उस इंक का यूज़ किया गया कि जिसने वोट डाल दिया है उसके हाथ पे वो इंक लगा दी, जो हम आज भी देखते हैं हमारे इलेक्शन, हम वोट डालने के बाद जो इंक लगती है, जिससे कि रिपीट वोटर्स को अवॉइड किया जाता है। एंड फाइनली कांग्रेस ने 489 में से 364 सीट्स जीती and Nehru became the first prime minister of India. देश में जश्न था, बट इस इलेक्शन में एक बहुत बड़ा नाम जो कि बी आर अंबेडकर का था, वो वो इलेक्शन में हार गए थे। वो नॉर्थ सेंट्रल बॉम्बे की रिजर्व सीट से उन्होंने इलेक्शन लड़ा था, बट इसमें वो हार गए थे। बाद में उन्हें राज्यसभा का मेंबर बना दिया गया था, लेकिन उस टाइम में अंबेडकर का हारना एक आ, मतलब बहुत बड़ी बात थी, क्योंकि वो एक बहुत बड़े पर्सनालिटी थे। ठीक है, एंड फाइनली इंडिया ने इस चीज़ को बहुत ही अच्छे से सेलिब्रेट करा कि नाउ वी आर इंडिपेंडेंट और हमारे देश में अपने ही लोगों की एक सरकार है जो हमें गवर्न करेगी। And this is how the story of first election ends. Thank you. Hope you like it. If you like, please like, share and subscribe my channel.